अगर आपने Oppo Reno 10 Pro या फिर Oppo Reno 8 Pro खरीदे हैं, उसके अंदर सेटिंग्स एक ही होगा आपको, लेकिन यहाँ पे हम आपको बताने वाले हैं Oppo Reno 10 Pro 5G या फिर Oppo Reno 10 5G, Oppo Reno 10 Pro Plus के अंदर अगर आप Keyboard Settings के बारे में जानना चाहते हैं, मतलब कीबोर्ड के अंदर कैसे थीम चेंज करोगे, कैसे कलर चेंज करोगे, कैसे और भी लैंग्वेज ऐड करोगे, इन सारे चीज़ों के ऊपर ये छोटा सा वीडियो आपको पूरा बिल्कुल काम पे आने वाले है। सबसे पहले आपको सेटिंग्स के ऊपर जाना है एंड यहाँ पे जाने के बाद आपको बिल्कुल नीचे की तरफ आना है, या फिर मैं आपको और भी एक आसान तरीका बता देता हूँ। यहाँ पे आप लोग सर्च के ऊपर के ई वाई कीबोर्ड ऐसे टाइप कर सकते हो। यहाँ पर कीबोर्ड इनपुट एंड मेथड रहेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहले करंट कीबोर्ड दिखने को मिलेंगे। बेसिकली आपके फ़ोन के अगर कोई भी अलग कीबोर्ड के एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है वो यहाँ पे दिखाएंगे। उसी के साथ यहाँ पे मैनेज कीबोर्ड रहते हैं। अब देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर रहते हैं गो कीबोर्ड, नीचे है गूगल वॉइस टाइपिंग। अब गो कीबोर्ड के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, ऊपर की तरफ लैंग्वेज दिखने को मिलता है। एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप चाहते हो अपने कीबोर्ड के अंदर कोई भी लैंग्वेज को आप ऐड करना, तो यहाँ पे जो है आपको नीचे ऐड कीबोर्ड दिखने को मिलेंगे। यहाँ पे क्लिक करके हिंदी कर सकते हो एंड उसके बाद आपको यहाँ पे डन बटन दिखने के लिए मिल जाएंगे। इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। अब एक चीज मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर अगर आप एबीसी वाला हिंदी चाहते हो, जैसे कि हम एच यू एम ये वाला लिखना चाहते हैं तो इसको सिलेक्ट करके रखिए। और अगर आप हिंदी लिखना चाहते हैं, शुद्ध हिंदी आपको लिखना आता है, तो यहाँ पे क्लिक करके उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे और भी ऑप्शन है, अगर आप चाहे अपने हिसाब से यहाँ से चूज कर सकते हैं। और इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि आपने एक सिलेक्ट कर लिया तो दूसरे को सिलेक्ट नहीं कर सकते। आप दूसरे तीसरे जो चाहे मर्जी आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। उसी के साथ अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे देखिए मैं आपको एक चीज बताऊंगा, अगर आप लैंग्वेज को डिलीट करना चाहते हैं, ये जो ऊपर पेंसिल बटन है, मानो आप हिंदी को रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिलीट बटन देखने को मिलेंगे, यहाँ पे क्लिक करके आप इसको डिलीट कर सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर प्रेफरेंसेस के अंदर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाएंगे कुछ ऐसे ऑप्शन जो आपको बहुत ज्यादा काम पे आ सकते हैं। जैसे कि मैंने ऑफ करके रखा हुआ है, यहाँ पर देखिए साउंड ऑन की प्रेस, अगर आप इसको एनेबल कर देते हैं तो आपके जब कोई भी की आप कीबोर्ड के ऊपर टाइप करोगे तो वहां पर साउंड होंगे। उसके बाद पॉपअप ऑन की प्रेस, इसका मतलब ये है जब भी कोई चीज आप टाइप करोगे तो बड़ा होके वो ऊपर दिखाएंगे, इससे आपको टाइप करने में बहुत ज्यादा मदद हो जाते हैं। ठीक है, लॉन्ग प्रेस डिले मतलब लॉन्ग प्रेस करके आप माइक्रो सेकेंड रखने के बाद वो काम पे आएंगे। यहाँ पे आप लोग 300 एम एस रख सकते हो, ये बाय डिफॉल्ट बहुत ही कमाल के होते हैं। शो ऐप आइकॉन, इसको ऑन करके आप अपने जितने भी एप्लीकेशन है उसका आइकॉन अपने जो है मतलब मेनू के अंदर जब भी कीबोर्ड पे वो टाइप करोगे ऊपर आइकॉन दिखाएंगे। उसके बाद यहाँ पे बैक कर दीजिए, यहाँ पे आपको थीम के नज़र आएंगे। यहाँ पे आप लोग अपने हिसाब से थीम चूज कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको अगर दिखाऊँ तो यहाँ पे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं आपके फ़ोन के हिसाब से किस तरीके की थीम यहाँ पे आप लोग इस्तेमाल कर पाओगे। मेरे हिसाब से मेरा जो मतलब परफेक्ट लगते हैं मैंने उस हिसाब से यहाँ पे चूज़ करके रखा हुआ है। आप अपने कलर के हिसाब से आपको जो पसंद है उसके हिसाब से आप यहाँ पे वो डाउनलोड करके या फिर चूज़ करके जो मर्जी चाहो उस हिसाब से आप यहाँ पे सेट करके रख सकते हैं। यहाँ पे कलर की भरमार है, अगर आप चाहते हो अपने हिसाब से जो भी चाहो उस तरीके की कलर आप लोग ले सकते हो। और इसकी मतलब डाउनलोड जो साइज है वो काफ़ी छोटा है। अगर मैं आपके सामने एक डाउनलोड करके दिखाने की कोशिश करूँ तो आप लोग समझ पाओगे। देखो कितना छोटा है। यहाँ पे अप्लाई के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, आपका कीबोर्ड चेंज हो चुका है। टेक्स्ट करेक्शन के ऊपर क्लिक करके अगर आप यहाँ पे अपने टेक्स्ट को अगर गलत शलत लिख देते हो तो एज it is जो मैंने ऑन करके रखा हुआ है इसको आप लोग कॉपी कर सकते हो। कॉपी करके अपने हिसाब से अपने मतलब जो सेटिंग्स है उसके अंदर ऐसे इक्विप कर सकते हो ताकि आपके जितने भी गलत शलत चीज़ आप लिख देते हो वो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आपको और भी चीज़ रहते हैं, जैसे ये ग्लाइड typing, इसका मतलब ये है आपके गेस्चर है, मतलब आप अगर स्क्रीन के ऊपर कुछ ऐसे लिखोगे, कीबोर्ड ऑन करके ऐसे लिखोगे तो ऑटोमेटिक वो ले लेगा। इससे आप इस ऑप्शन को एनेबल करके ऐसे कुछ फीचर्स का उपयोग कहीं कहीं जगह पर कर सकते हो। वॉइस typing को अगर आप ऑन करते हो तो आपके फ़ोन के अंदर अगर जब आप गूगल के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर जाके वॉइस ऑन करके सर्च करते हो उस टाइम पे एक्चुअल बहुत ही कमाल के तरीके से ये सर्च करके देगा, आपको एनालिसिस करके देगा। और अगर ऑफ करके रखोगे तो वहां पे एडवांस तरीके से ये काम नहीं कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लिपबोर्ड रहता है, ये बेसिकली काम पे आते हैं। जब भी कोई चीज़ आप कॉपी करते हो उसको पेस्ट करने के लिए क्लिपबोर्ड की ज़रूरत होते हैं। आप अगर चाहते हो कोई भी स्क्रीनशॉट आपने ली है फ़ोन के अंदर उसको सेव करना तो इसको यहाँ पे ऑन कर सकते हो। इमोजीज स्टिकर के अंदर आपको एक्स्ट्रा फीचर्स दिखने को मिलेंगे। जो लोग इमोजीज लगाना चाहते हैं, बार बार व्हाट्सएप चैट के अंदर इमोजीज लगाते हैं, सेंड करते हैं, वहाँ पे उनके लिए एक कमाल के ऑप्शन है इमोजी फास्ट एक्सेस रॉ। यहाँ पे अगर आप क्लिक कर देते हैं तो जैसे आप कीबोर्ड के ऊपर कोई भी चीज़ टाइप करोगे ऊपर की तरफ आपको ऐसे इमोजी शो होंगे, ठीक है। आप अपने हिसाब से एकदम फटाक से एक इमोजीज को यहाँ से चूज करके उनको सेंड कर सकते हैं, जैसे कि आपने देख लिया, ठीक है। और कीबोर्ड का कलर देखिए किस तरीके से चेंज हो चुका है। अब इसको अगर आप ऑफ कर देते हैं, ये देखिए आपके कीबोर्ड कुछ ऐसे लगेंगे। ये बहुत ही कमाल के सेटिंग्स है। और कीबोर्ड के अंदर ये जो बटन है यहाँ पे क्लिक करके इतने सारे चीज़ का उपयोग आप लोग कर सकते हो। यहाँ पे जिप फाइल है, जो भी आप लोग एनिमेशन सेंड करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपके स्टिकर रहेंगे। ये देखिए स्टिकर बहुत सारा कमाल कमाल के स्टिकर होते हैं। आप अगर चाहते हो स्टिकर को भी सर्च पे लगा सकते हो, जैसे कि thank you अगर आप टाइप करके देते हो तो यहाँ पे थैंक यू के स्टिकर आ जाते हैं, इसको आप एज इट इज़ सेंड कर सकते हो। ये आपके एडवांस कीबोर्ड के अंदर आ जाते हैं एंड्रॉयड के, ये Oppo Reno 10 सीरीज़ के अंदर ये आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। वन हैंडेड मोड, इसको ऐसे अगर आप इनेबल करते हो तो एक हाथ में कीबोर्ड इस्तेमाल करने के लिए ये रेडी हो जाएंगे। अब यहाँ पे और भी अच्छे अच्छे चीज़ है जो आप लोगों को काफ़ी कमाल के लगेंगी। इमोजीज़ के अंदर जाके आप इमोजीज़ चेक कर सकते हो, चेक कर सकते हो। और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स पे आपको एक वेबसाइट का लिंक मैं दे दूंगा जहाँ पे इस कीबोर्ड के कुछ ऐसे थीम्स रहेंगे, आपको थोड़ा सा ढूंढना है, उस वेबसाइट को गूगल पे जाके सर्च कर लेना है। उसके बाद ढूंढना है, आपको बहुत ही कमाल के कुछ थीम्स दिखने के लिए मिलेंगे और ऐसे एप्लीकेशन मिलेंगे जो सचमुच आप लोगों के लिए काफ़ी कमाल के होने वाले हैं। जैसा मैंने कमेंट पे दिया है पिन करके, एज इट इज आपको वैसे ही सर्च करके देना है, क्योंकि लिंक देना यूट्यूब के पॉलिसीज के खिलाफ है। और लास्ट में मैं आपको ये बोलूंगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि यहाँ पे जितने भी वीडियोस हम बनाते हैं वो आपके डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा काम पे आते हैं। कमेंट करके हमें बताना अगर आपके नए फ़ोन को लेकर कोई भी तकलीफ है, कोई भी परेशानी है, तो हम उस तौर पर आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाएंगे।